नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों मैं हूँ आपका होश श्रेव धीरज आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ उन तीन चीजों के बारे में जो कि अगर मुझे मेरे 20 साल की उम्र में पता होती तो मैं जो भी अभी कर रहा हूं उससे कही ज्यादा बहतर कर रहा हूँ तो जो भी हमने अपनी mistakes से सीखा है, जो भी मैंने अपनी गलतियों से सीखा है, मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, तो जो भी hotel management का student है, जो 20 साल तक का है, उनको इन सब चीजों को बढ़ी ही ध्यान से सावधानली पूरवक सुनना चाहिए और उनको apply भी कर कि अपनी current situation के उपर आपको रोना नहीं है, don't cry on your current situation, आपकी जो भी परतवान में स्थिती हैं, आपको उसके पर रोना नहीं है, हम लोग हमेशा रोते ही रह जाते हैं, मेरे बाब आप गरीब हैं, इस वज़े से मैं आगे नहीं बढ़ पा रहा हूँ, मेरे पास पैसा नही या इसलिए मैं आगे नहीं बढ़ पा रहा हूँ, विदेश नहीं जा पा रहा हूँ और मैं इसलिए आगे नहीं बढ़ पा रहा हूँ, तो ये सब आप बोल सकते हैं, आपको रोना नहीं है, आपको अपनी current situation को लेके महनत करनी है, क्योंकि जो भी आप current में करेंगे, जिस पास था, तो यहाँ पे आपको ना अपने माबाप, ना घरवाल उपर उसको उसको उसके लिए दोशी ठहराना है, कि जो भी आपकी current situation है, आपको अपने उपर काम करना है, तो कभी भी आपको अपनी present situation के उपर, current situation के उपर रोना नहीं है, हम में से अधिकतर लोग यही गल पा रहा हूं, तो यह सबसे बड़ी गलती हम लोग करते हैं, और उसी चीज में हम लोग अपना समय बिताते जाते हैं, दूसरा यहाँ पे है कि हम लोग हमेशा पैसो के पीछे भागने की कोशिश करते हैं, हम लोग कभी भी ग्रोथ के पीछे भागनी कोशिश नहीं करते है हम सब को लगता है कि मैं फटावट से होटल मैनेजमेंट कर लूँगा, मैं डिगरी कर लूँगा, डिप्लोमा कर लूँगा, विदेश चला जाओंगा, एक फाइस्टर होटल में नौकरी पालूँगा, और जहां भी नौकरी मिलेगी उसके बाद जैसी ही दूसरी नौकरी मि उस समय में सबसे ज़्यादा हमको भागना है अपनी ग्रोथ के लिए, अपनी ग्रोथ के उपर हमें काम करना है, उसके लिए भागना है, ना कि पैसे के लिए अगर आप अपनी ग्रोथ के उपर काम करेंगे, अपने उपर इंवस्ट करेंगे, अपना टाइम इंवस्ट करे टिक है जी अपने skills के उपर काम करेंगे तो जो भी आपने स्रुवाती समय में कम पैसा भी लिया है वो बाद में आपको इतना ज्यादा मिलेगा आप यकीन भी नहीं कर सकते हैं वहीं यह भी होता है कि हम लोग सिर्फ salary के पीछे भागने के चक्कर में अपनी skills पे कभी भी ध्यान नहीं देते हैं अगर हम लोग अपनी स्किल्स पर ध्यान नहीं दे रहें तो हम लोग हो सकता है कि शुरू के समय में कुछ पैसे ज्यादा कमा लें, किसे दूसरे से थोड़ा आगे बढ़ जाएं, पर लॉंग टर्म में कभी भी हम लोग सर्वाइब नहीं कर पाएंगे, और सेम वही सिट्व हो जाते हैं ऐसे लोगों के बीच जो कि नेगेटिव होते हैं, जो कि आपको हर किसी एक नई चीज को अपनाने से करने से रोकते हैं, मैं छोटा सा एक्जामपल लूँगा, टिका जी हम सब हिंदी स्कूल से ही पास आउट थे, जब मैंने शिप में जाके अपलाई करने की क आउ안 holer होंगे पर ऐसे लोगों का साथ आपको नहीं करना है आपको हमेशा ऐसे लोगों के बीच में रहना है, ऐसे पॉजिटिव लोगों के बीच में रहना है, त्योंकि आपको अच्छा करने के लिए सला दे रही हैं, और यहाँ पे इา जिसको भी अपना मैंटर भोन चाहें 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 आप उसको वर्चुली माने या उसको चाहें आप परसनली मिल के माने पट आपको उनकी सला का जरूर पालन करना है यहाँ पर आपको यह भी ध्यान रखना है कि जो भी वो कर रहे हैं आपको उसको फिगर आउट भी करना है कि किस तरीके से उन्होंने व उन्हें से सलाह लेने की कोशिश कर रहे ह। चाहे कोई नया स्टार्ट अप कोई नई जॉब के लिए हो या कोई भी नई अप्शूनुटी आपके पास आ रही हो और यही तीन सलाहा थी मेरे लिए आप लोगों के पास जो कि आपको माननी है मैं दुबारा से सबको समप करने की कोशिश करूँगा सबसे पहले मैं जो सबसे जो लास्ट वाली सलाह है कि एक right mentor को आपको चुनना है मैं उसे जरूर बोलूँगा कि आपको एक right mentor को चुनिए उसके बाद हमेशा जो भी आपकी current situation है उसके उपर कभी भी आपको पस्तावा नहीं करना है उसके उपर guilty fee नहीं करनी है क्योंकि जो भी आप current में करेंगे उसका आपको result future में मिलेगा ठीके जी जैसी भी आपकी situation थी वो matter नहीं करती है और इसके बाद हमेशा आपको पैसे के लिए नहीं अपनी growth के लिए भागना है और जैसे ही आप अपने उपर काम करेंगे अपने उपर invest करेंगे आप देखेंगे आपकी growth ही अपने आप होने लगी है कुछ भी questions वो comments लिए लिखेगा फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में तब तक के लिए जैसे